हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में हम क्लास थर्ड के सब्जेक्ट सोशल स्टडीज़ के वीक नंबर नाइन की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे, जो कि नॉर्थ दिल्ली म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के द्वारा दी गई है। बच्चों आपकी इस वर्कशीट का टॉपिक है Delhi for children part one. तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन वन है मार्क राइट और रॉन्ग। बच्चों यहाँ पर सही के लिए सही और गलत के लिए गलत लगाना है। We can enter the zoo without tickets. हम बिना टिकट के चिड़ियाघर में प्रवेश कर सकते हैं। तो बच्चों ये है रॉन्ग, यहाँ पर क्रॉस का निशान लगाएंगे। Children enjoy a lot in the zoo. चिड़ियाघर में बच्चे बहुत इंजॉय करते हैं। तो बच्चों यस, ये राइट है, यहाँ पर राइट का निशान लगाएंगे। There are many trees and ponds in the zoo. चिड़ियाघर में बहुत से पेड़ और तालाब हैं। तो बच्चों ये भी राइट है, यहाँ पर राइट का निशान लगाएंगे। इन द जू, चिड़ियाघर में tigers and leopard roam in the open. Leopards खुले में घूमते हैं। तो बच्चे गलत है, तो यहाँ पर क्रॉस का निशान लगाएंगे। क्वेश्चन टू है where is Delhi's zoo located. Delhi का चिड़ियाघर कहाँ पर स्थित है? What animals are found in the zoo. चिड़ियाघर में कौन कौन से एनिमल पाए जाते हैं? Write the names of any five animals. कोई भी पांच एनिमल्स के नाम लिखिए। Answer is the Delhi zoo is located on the Mathura road near the old fort. Delhi में दिल्ली का चिड़ियाघर मथुरा रोड पर पुराने किले के पास स्थित है। Lion, leopards, tiger, crocodiles, different type of birds etcetera are found in the zoo. शेर, चीता, मगरमच्छ, लेपर्ड्स और विभिन्न प्रकार के पक्षी चिड़ियाघर में पाए जाते हैं। Question, what would you do if you see someone harassing animals in the zoo. आप क्या करोगे यदि आप चिड़ियाघर में किसी को एनिमल्स को परेशान करते हुए देखेंगे? आंसर इन ब्रीफ। तो बच्चों आंसर है we should not harass animals. हमें एनिमल्स को तंग नहीं करना चाहिए because it is not a good thing, क्योंकि अच्छी बात नहीं है। They can get angry by being harassed. वो तंग होकर क्रोधित हो सकते हैं। So that they can harm anyone, और वो किसी को भी नुकसान पहुंचा सकते हैं। अब बच्चों question number four, look at the pictures of animals carefully. दी गए पिक्चर्स को बहुत ध्यानपूर्वक देखिए। Which animal is not kept in the zoo. इनमें से कौन सा एनिमल चिड़ियाघर में नहीं होता है? तो बच्चों फर्स्ट है लायन, जो कि चिड़ियाघर में पाया जाता है, एलिफेंट भी होता है और बच्चों जिराफ भी। तो जो डॉग एनिमल है वो कहाँ नहीं होता? वो चिड़ियाघर में नहीं होता। अब बच्चों क्वेश्चन है how many cats are there in the picture given below. नीचे दी गई पिक्चर में कितनी कैट्स हैं? काउंट एंड राइट, गिनिए और लिखिए। तो बच्चों इस पिक्चर में कितनी कैट्स हैं? One, two, three, four, five. तो यहाँ पर लिखेंगे फाइव।
Life skill, malnutrition and balance diet. A balance diet is very helpful in the development of your body. एक संतुलित डाइट आपके बॉडी के डेवलपमेंट में बहुत ही सहायक होती है। Question is what do you eat in your meal? आप अपने भोजन में क्या खाते हैं? Answer is I eat nutritious things. मैं अपने भोजन में न्यूट्रिशियस थिंग्स जैसे कि रोटी, पल्सेस, दाल, ग्रीन वेजिटेबल्स, हरी सब्जियां, राइस, चावल, मिल्क, दूध, फ्रूट्स, फल, एग्स, अंडे एटसेट्रा लेता हूँ। संस्कार शाला, we should not give up, हमें हार नहीं माननी चाहिए। And we should not let problems defeat ourselves, और ना ही हमें समस्याओं द्वारा स्वयं को हराने देना चाहिए। किसने कहा है? डॉक्टर ए पी जे अब्दुल कलाम ने। फूड एंड ड्रिंक में आज लेना है eat food of your grandparents choice. आज बच्चों आप अपने बुजुर्गों जैसे कि दादा दादी, नाना नानी की पसंद का खाना खाएंगे। Drink their choice of beverage, और उनकी पसंद का ही पेय पदार्थ पिएंगे। एक्टिविटी में बच्चों आज आप today brother and sister will exchange their household work. आज भाई बहन अपने घर के कार्यों को आपस में चेंज करेंगे। Then find out whose work is so difficult, और तब पता लगाएंगे कि किसका काम कितना मुश्किल है। गेम है बच्चों अल्टरनेट ऑन वन लेग, बारी बारी से एक पैर पर, then balance on the other leg, फिर दूसरे पैर पर संतुलन बनाना है। दिस इंक्रीजेज कंसंट्रेशन, यह क्या बढ़ाएगा? आपके एकाग्रता को बढ़ाएगा। अब है बच्चों daily routine. Include the following habits in your daily routine. बच्चों यहाँ पर कुछ आदतें दी गई हैं, उन्हें आप अपने डेली रूटीन में इंक्लूड करेंगे। Begin your day by greeting your parents, अपने पेरेंट्स को अभिवादन करके अपने दिन की शुरुआत करें। Brush your teeth twice a day, दिन में दो बार दांतों को ब्रश करें। टेक अ बाथ डेली, रोजाना नहाएं। Drink plenty of water and eat a balanced diet, पर्याप्त मात्रा में पानी पिएं और संतुलित आहार लें। अवॉइड टचिंग योर फेस, अपने चेहरे को छूने से बचें। And wash your hands frequently, और बार बार अपने हाथों को धोएं। Complete your homework on time, समय पर अपना गृह कार्य पूरा करें। Students, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.